एलो एवरिवान गुड आफरनून तू आल अफ यू तो आज हम कॉंटिन्यू कर रहे हैं अपने mc questions related to financial management for ESI deputy director exam तो आपको remind कर वाद हूँ हम कर के आ रहे हैं हम chapter wise mc questions discuss कर रहे हैं और ESI deputy director exam तहले हमने सारे ही accounts के chapter cover करें उसका link आपको description box में मल जागा अगर आपने मेरे साथ साथ वो questions discuss नहीं करें तो आप वो videos पूरी playlist उसकी description में given है उदर जाके देख सकते हैं अब हम अपने financial management के topics को cover कर रहे हैं last time हमने capital budgeting की बात करी थी और आज के session में हम mc की questions discuss करेंगे related to cost of capital बहुत ही easy chapter है इससे related five questions हम आज ही class में discuss करेंगे चीग है अगर आप first time हमारे चैनल पर आए है तो जल्दी से subscribe बटन में दवाजिजिए और bell icon पर click कर दिजिए ताकि जब भी हम ESA deputy director से related videos लेकिए हैं तो उसकी notification आपके पास चली जाए और अगर आपके कोई doubts हैं तो वो आप हमसे हमारे टेलिग्राम चैनल ESA deputy director अनुजिंदल में हमसे पूछ सकते हैं और किसी भी topics related सिरफ FM या account से related ने किसी से भी topics related डाउट होगा महाँ पे आपको faculty reply करेगी और अगर आप course purchase करना चाते हैं और अपनी performance को boost करना चाते हैं तो जल्दी से अनुजिंदल.in पे जाए महाँ पर ESI के section में जाके enroll कर लीजिए आइस पूरे course में सारे ही details में videos और topics discuss हैं तो चलें अपने questions की और तो आज का पहला question है given risk free rate of return given है market return given है cost of equity given है हमें value of beta निकालनी है beta की value की निकालनी है हमें तीन information given है questions में तो हमें निकालना क्या है beta निकालना है questions start करने से पहले अपने पास एक paper pen रख लेना और जैसे ही हम five questions discuss करेंगे आपको check करना है क्या आपके इस topic से सारे questions सही होते हैं या न फिर नहीं अगर maximum question गलत हो रहे हैं तो आपको इस chapter को दुबारा revisit करना है दुबारा revise करना है chapter wise करने का main मकसद मेरा यही था कि आपको पता चल सके कि आपके कौन कौन से chapter अच्छे से prepared हो चुके हैं और कौन से नहीं chapter wise करने से हो क्या आगा क्या कि हमें पता चल जाएगा कि भाई इस chapter में मैं अटक रहूं तो उसको हम revise कर लेंगे रिविजिट कर लेंगे चीक है और पांच questions आपको attempt करने एक paper लेके बैटे हैं और चेक करना है कि आपके कितने सही होते हैं और वो comment box में मेंशन करना है कि मेरे तीन सही हो चार सही है चले तो question क्या है हमें value of beta निकालना है तो जिस दिसने पढ़ा होगा उसे जूरते ही question में याद आ गया होगा यह किस से related है यह related है cost of equity से किस से related है cost of equity से आपको remind करवाने के लिए याद दिलवा दूं cost of equity के हमारे पास चार formula थे चार method से different different कौन कौन से dividend price approach, earning price approach, growth approach और capable और capm dividend price approach में cost of equity कैसे calculate करते थे डिविदेंट आपन में जो price है current year का और earning price approach में cost of equity कैसे calculate करते थे अर्निग upon में price similarly growth approach में cost of equity कैसे calculate करते थे डिविडेंट अपॉन में price plus growth अच्छा ये model किसका given है Gordon का याद हो तो Gordon growth model और last हमारा था CAPM Capital Asset Pricing Model जिसमें हम cost of equity कैसे calculate करते थे return जो कि risk free है plus beta plus market premium तो हमारा जो question है वो है CAPM से क्या question है उन्होंने 3 values दे रखी है और हमें beta निकालने के लिए बोला गया तो क्या formula था जो हमारी cost of equity होगी वो किसके बराबर होगी risk free rate of return के plus market premium के और market premium कैसे निकालते है beta into क्या market का return minus risk free rate of return तो risk free rate of return कि तादे रखा है 5% cost of equity किती दे रखी है हमारे पास 15% plus beta की value हमें निकालनी है market का return के तादे रखा है 10% और risk free कितना हो गया 5% तो 10% एगर मैं 5 को दर ले जाओ तो minus हो जागा 10% is equal to beta into 5% तो beta की value आजाएगी 2 तो इसका correct answer हो जाएगा हमारा option number C 2 beta की value क्या आजाएगी 2 अच्छा beta होता क्या है recall करो जल्दी से beta होता क्या है beta होता है कि हमारा जो stock है वो market से कितना fluctuate कर रहा है volatile है ठीक है न जो कि हमारा risk बताता है beta हमारा क्या बताता है risk बताता है security का ठीक है और ये वाला method CAPM हमने याद हो तो CAPM हमने risk and return chapter में भी पढ़ा था cost of capital के साथ साथ risk and return में भी बढ़ा था तो इसका correct answer हो जाएगा हमारा option number C 2 चले next question की आख तो next question है हमारा which of the following is the correct formula to calculate the cost of irradiumable preference shares पर चार formula दे रखे हैं क्या preference dividend into 1-3 t का मतलब यहाँ पे क्या है tax ऐसे preference dividend into 1-3 upon me net proceed preference dividend upon me net proceed into 1-3 preference dividend upon me net proceed इन में से cost of irradiumable preference shares क्या है cost of irradiumable preference shares बतानिया में तो preference shares के case में हमने दो cost discuss करे थी cost of preference shares में कौन कौन सी एक तो है हमारी redeemable preference shares redeemable preference shares का मतलब क्या हो गया redeemable preferences और एक होते हैं हमारे पास irredeemable preferences redeemable preferences का मतलब क्या हो गया वो preferences जो कुछ time बात redeem हो जाएंगे redeem हो जाएंगे मतलब उसकी amount वापसी गर दी जाएगी और irredeemable preferences का मतलब क्या होता है irredeemable preferences का मतलब होता है वो preferences जो कभी भी redeem नहीं होंगे मतलब वो long term के लिए business के पास रहेंगे example ले लेते हैं let's suppose एक 100 रुपीज का preference shares है अब जिस investor ने ये 100 रुपीज का preference share लिया होगा company से अगर ये redeemable preference shares है तो कुछ time बाद company को ये 100 रुपीज उस investor को return करने पड़ेंगे उस preference share holder को return करने पड़ेंगे इर redeemable का मतलब क्या है company ये 100 रुपीज कभी भी return नहीं करेगी या फिर अभी company ने कोई plan नहीं किया से return करने लिए redeemable पर ये company को return करने एक given time period के बाद तो हमसे पूछा गया गया है इर redeemable preference shares है उसका cost कैसे निकालते हैं तो उसका cost का formula होता है हमारे पास preference dividend upon me net proceeds क्या formula होता है preference dividend upon me net proceeds तो इसका हमारे पास correct answer क्या आजाएगा option number D preference dividend divided by net proceeds जल्दी से बता तो redeemable preference shares होते हैं redeemable preference shares उसका cost कैसे निकालते हैं तो cost of redeemable preference shares कैसे निकालते हैं तो cost of redeemable preference shares कैसे निकलेगा हमारे पास cost of remediable preference shares preference dividend plus redemption value minus net proceeds upon me upon me हमारा आजागा number of years मतलब जितने टाइम ही वो redeem होना है upon में रिडम्शन वेल्यू प्लस नेट प्रोसीड्स अपॉन में तू यह हमारा किसका फॉर्मला है यह फॉर्मला है हमारा redeemable preference shares का चीक है और कहीं कहीं पर इहां पर P0 भी बूल देते हैं वो दूलब स्टार्टिंग का जो प्राइज है करन्ट प्राइज है ठीक है P0 चले आगे और यह का मतलब है कितने थाइम बाद वो प्रेफरेंश रिडीम होंगे जैसे 10 years बाद रिडीम होंगे तो 10 क्या होगे न हो गया हमारा चले आगे next है हमारे पास question the cost of equity share capital is greater than cost of debt because option number equity shares carry a higher risk than debts the face value of equity share is lower than the face value of debentures in the most cases equity shares do not provide a fixed dividend rate या फिर equity shares are not easily sellable equity shares easy say market में बेचे नहीं चासते इन में से किस के कारण कि जो हमारा cost of equity होता है cost of equity हमारा जादा होता है cost of debt के किस reason की वज़ा से किस reason की वज़ा से हमारा cost of equity is greater than the cost of debt क्या लिखा है क्या equity shares are not easily sellable हमें भी पता है कि secondary market में stock exchange में हम बहुत ही easily और daily अपने shares को बेच सकते हैं तो यह reason तो बिल्कुल भी नहीं है फिर क्या लिखा equity shares do not provide a fixed dividend rate लेकिन यह higher होने का reason नहीं है कि फिक्स dividend rate नहीं मिलता दा face value of equity shares is lower than the face value of debentures in the most cases यह true तो है बट रिजन नहीं है कि cost of equity जादा होगी जो major reason है जो हमें prominent reason लग रहा है इजर वो लग रहा है कि equity shares carry a higher risk than debt ऐसे क्यूं है कि जो cost of जो equity shareholder है उसके उनका जादा risk होता है तो अगर आपको पता हो तो जो debt होता है उस पे company को interest pay करना ही करना होता है चाहे profits होए या फिर ना हो तो एक legal obligation होती है interest pay करने की वहीं पे equity shareholders को return करना कोई भी legal obligation नहीं होती company की तो अगर company को profit नहीं भी हुआ और अगर हुआ भी तो कोई compulsion नहीं है कि equity shareholders को dividend देना ही देना है और वो higher risk में क्यूं होते हैं जब भी company liquidate होगी जब भी company liquidate होगी तो पहले debt होलो को payment होगी उसके बाद equity shareholders को payment होगी पहले किसको payment होगी डेट होगी फिर equity shareholders को मतलब at last सबसे end में ही equity shareholders को मिलता है तो इसलिए वो ज्यादा risk करी कर रहे होते हैं जब वो ज्यादा risk करी कर रहे होते हैं तो वो ज्यादा returns expect करते हैं company से इसलिए cost of equity हमारा ज्यादा होता है cost of debt से तो correct answer क्या हो जाएगा option number a equity shares करी a higher risk than debt चले next question किया next question है हमें दू statements दे रखी है हमें पताने है कौन सी character कौन सी correct नहीं पहला क्या है the cost of retained earnings is the opportunity cost of dividend forgone by the shareholders statement 2 क्या है the opportunity cost of reserves and surplus may be considered as their cost which is equivalent to income that would otherwise earn a placing these funds in the alternative investment next क्या है select the correct answer from the option given below those statements दे रखी हैं बिल्कुल ही सही लग रही है देखो पहला क्या बोला हुआ है जो cost of retained earnings होता है retained earnings का मतलब क्या है company ने जो भी profit बचे उसके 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 वह दो चीज़े कर सकती है या तो अपने पास retain कर सकती है या उस profit को distribute कर सकती है as a dividend यहीं होता है company को जो profit बचे या तो retain करेगी या तो distribute करेगी as a dividend अगर company कुछ भी profits retain करती है तो क्या है opportunity cost of shareholders के लिए क्यों ने dividend नहीं मिल रहा बिल्कुल सही बात कि अगर company ने retain कर लिया तो उनके पास पैसे नहीं होंगे dividend जेने के तो correct statement में बिल्कुल सही है वही statement 2 में का लिखा है opportunity cost of reserves and surplus मतलब reserves and surplus मतलब retained earnings कर ली इस considered as a cost which is equivalent to income that otherwise earn by placing this fund in the alternative investment अगर company यह retain ना करती है तो उसे यह funds reserves and surplus में जो पैसा रखा हुए उसने उसकी वो कहीं न कहीं investment कर सकती थी investment करती तो उसे उसको interest income होती है चीक है तो बिल्कुल ही सही है दोनों statements तो इसका answer क्या हो जाएगा option number D both statements 1 and 2 are true तो correct answer क्या हो जाएगा both statement 1 and 2 are true देखो अगर company retain करने की बज़ा है वही पैसा shareholders को दे देती as a dividend तो shareholders क्या करते इसे invest करते उस money वो कहीं करते तो उनके लिए वो income generate करके देता है यही होता है चीक है समय आ गया तो option number D हो जाएगा हमारा correct next question पर चलते है next question और हमारा last question है आज का what is the overall या फिर weighted average cost of capital when the firm has rupees 20 crore in the long term debt 4 crores as a preferred stock and 16 crores in equity shares the before tax cost of debt before tax दे रखी है before tax cost of debt preferred stock equities are 8 9 15 percent respectively assume a 50 percent tax rate हमें निकालना है weighted average cost of capital weighted average में क्या होते हैं कि हम weights देते हैं कि इसको जो अपने हमारे उसको होता है cost of capital होती है सबसे पहले हमारी cost of capital क्या है मतलब पहले कितने कितने investment करी हुई है हमने जो हमने debt से लिया हुए और कितना कतना fund raise किया हुए debt से एक है हमारे पास preferred stock एक है equity stock debt से हमने लिया हुए 20 crore रूपीज प्रेफरेट स्टॉक्स के है 4 crores और equity stock के है 16 टोटल कितना हो गया 40 मतलब हमारा 50% 50% debt से है 1% और 10% हमारा preference stock है और 40% क्या है हमारा equity है यही है अब ध्यान से देखना अब cost क्या है इनकी cost क्या है इन्होंने बुला हुआ 8% 9% और 15% लेकिन यह before tax वाली है हमें चाहिए कूंसी होती है after tax वाली चाहिए होती है weighted average cost capital निकालने के टाइम weighted average cost of capital निकालने के टाइम after cost debt वो चाहिए होती है after tax वाली अब इन दोनों में तो हमें जो मिलता है यह cost कुमारी calculate करी आती है cost of capital जो calculate करी आती है उसमें tax का कोई roll नहीं होता लेकिन debt वले में tax का roll होता है तो इसको हम क्या करेंगे after tax बना देंगे तो 8% हमारा क्या है before tax तो after tax क्या हो जाएगा 8% 1- 50% तो 0.5 50% डाले तो 4% आ जाएगा यह मतलब after tax cost update क्या हो जाएगा 4% वहीं हमें preference और equity 3 को change करने की जुरूत नहीं क्योंकि उसमें कोई tax का roll नहीं होता अब तो हम weighted average निकाल लेंगे तो weighted average क्या आ जाएगा 4% 50 मतलब 50% का 4% क्या हो जाएगा यह हो जाएगा हमारे पास 2% फिर हमारे पास 9% of 10% तो 0.1 into 9 0.9% ऐसे 15% of 4 तो 4 into 3 12 तो यह आ जाएगा 40 का 15% 15% हो जाएगा 6% तो टोटल आ जाएगा यह 8.9% तो weighted average cost of capital क्या जाएगा हमारे पास 8.9% तो correct answer क्या हो जाएगा इसका option number D 8.9% चीक है हो गया आजकी question अब हर बार की तरह एक question जिसका answer आपके मुझे comment box ते mention करना है क्या question है डैश में भी defined as the cost of raising additional rupee of capital क्या कहते हैं हम marginal cost of capital weighted cost of capital extra cost of capital यह simple average cost of capital cost of raising additional rupee of fund मतलब जो एगर हमें और fund raise करने हैं तो उस extra जो cost है उसे क्या कहते हैं चीक है इसका answer आपको मुझे comment box में बदिलना है अम मिलेंगे next session में याद रखना है हर thursday हर thursday दो बजे हम ऐसे ही mcqs discuss करते हैं chapter wise और चाहिए वीडियो premium हो रही है आप मुझे comment box पर यह live chat में मुझे doubts पूछ सकते हैं या फिर telegram group में मुझे doubts पूछ सकते हैं मैं premium के time पर available होता हूँ आप easily live chat के during भी मुझे doubts पूछ सकते हैं तो that's all for today बाई बाई टेक्टेर स्यूसून